दोस्तों नमस्कार, आज हम बात करेंगे Samsung Galaxy A22 मतलब ए बाईस के मोबाइल में स्क्रीनशॉट कैसे लिया जाता है। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए हम स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि हम स्क्रीनशॉट कैसे लेते हैं सैमसंग गैलेक्सी 22 मोबाइल में। चलिए तो हम शुरू करते हैं। स्क्रीनशॉट आपको लेना है तो उसके हम तीन तरीके बताएंगे। तो चलिए हम सबसे पहले पहला तरीका देख लेते हैं। तो जैसे अगर हमने ये ऐप खोल दिया, पहला तरीका इसका ये है कि आप अपने पावर बटन और वॉल्यूम का जो नीचे वाला बटन होता है दोनों को एक साथ प्रेस करेंगे और छोड़ देंगे तो आपका शॉर्ट हो जाएगा। ठीक है, वॉल्यूम और जो आपका पावर बटन होता है, वॉल्यूम का जो नीचे वाला बटन होता है, जो पावर बटन होता है, दोनों एक साथ पुश करना है और छोड़ देना है, आपका शॉर्ट हो जाएगा। जैसे मैं कर रहा हूँ, आप देखिए, मैंने यहाँ पे पावर बटन किया और वॉल्यूम किया, दोनों एक साथ किया और आप देख रहे हैं कि यहाँ पे शॉर्ट मेरा आ गया है। यहाँ पे आप देख रहे हैं नीचे शॉर्ट आ गया है। हम इसको अगर टच करेंगे तो ये हमारा शॉर्ट यहाँ पे आ गया है। आप देख लीजिए ये हमारा शॉर्ट आ गया। तो ये तो हो गया हमारा पहला तरीका। अब हम चलते हैं एक बार दूसरे तरीके में। दूसरे तरीके में आप मैं यहाँ पे देख लीजिए, हम राइट साइड में ऐसे टच करते हैं तो हम यहाँ से भी शॉर्ट ले लेते हैं। ये हो गया दूसरा तरीका। तीसरा तरीका क्या है? तीसरा तरीका ये है कि ये एक हमारे स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कि एक ये चल रहा है यहाँ पे, हम इस पर ऐसे टच करेंगे, हम यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले लेंगे। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे स्क्रीनशॉट आ गया है। अब यहाँ पे देख रहे हैं ये मेरा स्क्रीनशॉट आ गया है। तो हमने आपको तीन तरीका बताया। एक तरीका तो आपको पता है कि हमें पावर की और वॉल्यूम की को दोनों एक साथ प्रेस करना है और छोड़ देना, हमारा शॉर्ट हो जाएगा। लेकिन जो दो तरीके और हैं उनको करने के लिए आपको सेटिंग में जाना होगा। तो सबसे पहले हम बताते हैं आपको कि ये जो हम यहाँ पे राइट साइड में जो यहाँ से जो स्वाइप कर रहे हैं, इसमें जो शॉर्ट आ रहा है उसको आपको कैसे करना है आप ये देखिए। तो इसके लिए आपको अपने सेटिंग में जाना है। तो हम चले जाते हैं सेटिंग में। अपने सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा एक डिस्प्ले का ऑप्शन। आपको डिस्प्ले में जाना है। डिस्प्ले में जाने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा E D G E panels. ठीक है, आप देख रहे हैं यहाँ पे E D G E panels यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आपको ये ऑन कर देना है। ऑन करने से पहले आपको इसके अंदर जाना है। इसके अंदर जाने के बाद यहाँ पे जो पैनल्स लिखा हुआ है, इस पैनल्स पे आपको टच करना है और इसके अंदर स्मार्ट सेलेक्ट पे चेक रखना है और टास्क पे चेक रखना है। अगर आप ऐप चाहते हैं तो ऐप पे भी कर सकते हैं, पीपल पे चाहते हैं तो पीपल यहाँ पे कर सकते हैं, वेदर पे चाहते हैं तो टूल्स पे चाहते हैं तो ये आप जितने भी कर देंगे तो जब भी आप राइट साइड से अपना हाथ को स्वीप करेंगे तो सारे ऐप ऐसे खुल के आएंगे। ठीक है, तो अभी हमने सिर्फ तीन पे किया हुआ है, स्मार्ट सेलेक्ट और टास्क और ऐप, इसको आपको यहाँ पे कर देना है। फिर इससे आपको बाहर आ जाना है। बाहर आने के बाद आप चाहें तो यहाँ पे जो हैंडल लिखा हुआ है, हैंडल पे टच करके ये जो यहाँ पे आप राइट साइड में देख रहे हैं, इसका आप जो ट्रांसपेरेंसी है उसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप देख रहे हैं कि मेरी तरह यहाँ पे आप यहाँ पे देखिए, ये, ये यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी का जो हाई लो है वो कम हो रहा है। आप इसका जो हाइट है, साइज है, उसको भी आप बढ़ा सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे ऐसे ऐसे बढ़ रहा है। आप चाहें तो इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं यहाँ से, या आप देख रहे हैं राइट साइड में यहाँ पे चल रहा है ये कलर, आप चाहें तो इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं आराम से। तो यहाँ से आप इसका तीन चीज़ यहाँ पे कर सकते हैं। पहला तो इसका कलर चेंज कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंसी इसका हाई लो कर सकते हैं, और जो इसकी साइज है साइज़ को स्मॉल और लार्ज कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, और इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं आराम से। ये आपने किया। ये करने के बाद आपको बाहर आ जाना है। अब आप जब बाहर आएंगे तो बाहर आए के बाद आप देख, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये हमारे पास राइट साइड में एक यहाँ पे थोड़ा सा पॉपअप छोटा सा दिख रहा है। हम इस पर ऐसे स्वाइप करेंगे तो ये हमारे सामने ये खुल के आ जाएगा। और हमें यहाँ पे सबसे पहले लिखा है टेक स्क्रीनशॉट, हमें इस पर हम करेंगे तो जिस चीज़ का भी शॉट यहाँ पे लेना चाहते हैं वो आपका शॉट हो जाएगा। तो ये तो हो गया हमारा दूसरा तरीका। अब चलते हैं तीसरे तरीके। तीसरा तरीका हमने आपको बताया था कि एक यहाँ पे एक पॉपअप चल रहा है छोटा सा, आप देख रहे हैं, ठीक है। आपको ये करना है, इसको जब करेंगे तो इसमें एक शॉर्ट का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा, शॉर्ट आपका हो जाएगा। अब इसको कैसे लाएंगे, इसके लाने के लिए हमें फिर चलना होगा सेटिंग पे। इसके लिए हम चलेंगे सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ थोड़ा हमें नीचे आना होगा, और नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, ठीक है। आप देख रहे हैं यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी है, आपको इस पर टच करना है। इस पर टच करने के बाद आपको इसमें थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे इंट्रैक्शन एंड डिक्शनरी पे आपको टच करना है। इंट्रैक्शन एंड डिक्शनरी पे आपको टच करना है। इस पर टच करने के बाद यहाँ पे जो लिखा है असिस्टेंट मेनू, यहाँ पे देख रहे हैं ना असिस्टेंट मेनू, आपको इस पर टच कर देना है। ये आप में ऑफ होगा, आपको इसको ऐसे ऑन कर देना है। अब जब ऑन कर देंगे तो ऑन करने के बाद क्या होगा कि आपके स्क्रीन पे एक इस टाइप से पॉपअप बन के यहाँ पे आ जाएगा छोटा से। आप इसको राइट में, साइड में और यहाँ भी इधर उधर कर सकते हैं। तो इसको जब आप टच करेंगे तो आपके सामने एक इस टाइप से पॉपअप खुल के आएगा और यहाँ पे स्क्रीन शॉट का ऑप्शन है, वॉल्यूम का ऑप्शन है, ढेर सारे ऑप्शन है। तो आपको शॉर्ट लेना है तो आप यहाँ से भी शॉर्ट इसका ले सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसको भी अगर आप ये जो पॉपअप है इसको भी अगर आप कम ज़्यादा या छोटा बड़ा करना चाहते हैं तो आराम से कर सकते हैं। इसको ही ओपन कीजिए और यहीं पे आइए और यहाँ पे लिखा है मीनू सेटिंग, आप इस पे आएंगे तो यहाँ पे भी आप इसका ट्रांसपेरेंसी जो है वो कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। सो एज ई जी डी आइकन, मतलब show as E D G E icons को अगर आप यहाँ पे ऑन कर देंगे तो इसके बाद क्या होगा कि वो जो आइकन आपका था, अभी आप देख रहे हैं कि ये जो आइकन है ये यहाँ से हट गया है, यहाँ पे साइड में हो गया है। तो अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो ये आइकन आपका बीच से हट करके साइड में आ जाएगा, ठीक है। अब इसका जो साइज है ऐप का, जो मतलब जो छोटा सा वो ऐप खुल रहा है उसका जो साइज है उसको आप यहाँ पे बड़ा छोटा कर सकते हैं और इसका जो ट्रांसपेरेंसी है उसको भी आप कम ज़्यादा हाई लो यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको करना होगा। इतना आप करेंगे तो आप तीन तरीके से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पहला हमने बताया कि जो आपका पावर की है और जो वॉल्यूम की है उसको एक साथ पुश करके आपको छोड़ देना है, पहला शॉट हो जाएगा। दूसरा हमने क्या बताया कि आपको यहाँ से राइट साइड में करना है, यहाँ से शॉर्ट हो जाएगा। तीसरा हमने बताया कि जो यहाँ पे एक स्क्रीन पे छोटा सा पॉपअप आता है, इसमें आप जब टच करेंगे तो यहाँ पे भी आपको स्क्रीनशॉट मिल जाएगा, तो आपका शॉट यहाँ पे हो जाएगा। तो ये था आपको बताने के लिए कि अगर आपके पास में ये बाईस Samsung Galaxy A22 है तो वो चाहे फोर जी हो चाहे फाइव जी हो, लगभग लगभग सब में ऑप्शन सेम होगा। तो स्क्रीनशॉट आप बहुत ही आसानी से इन तीन मतलब जो आपके तरीके हमने बताए हैं, आप कोई भी तरीका ऑन कर सकते हैं या आप चाहें तो तीनों तरीका अपने मोबाइल पे रख सकते हैं। तीनों तरीका से आप आराम से अपने मोबाइल का कोई भी स्क्रीनशॉट लेना है वो बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर कुछ मेरे लिए कमेंट है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल वाली घंटी भी दबा दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह रोचक और मज़ेदार जानकारी के साथ। तब तक के धन्यवाद।